हेलो, आज हम देखेंगे कि इलेक्ट्रॉन्स को एटम्स के अलग अलग शेल्स में कैसे भरते हैं। फॉर एग्जांपल, पहला एलिमेंट हमारा हाइड्रोजन है, इसका एटॉमिक नंबर वन है। इसका मतलब कि इसके पास एक ही इलेक्ट्रॉन है, number of electrons is equal to one. अब क्योंकि एक ही इलेक्ट्रॉन है तो वो फर्स्ट शेल में आएगा, शेल के में आएगा और एक इलेक्ट्रॉन आएगा। तो हमने यहाँ पे इसके आसपास के शेल ड्रॉ कर दिया और इसके आसपास हमने इलेक्ट्रॉन्स में भर दिया। सेकेंड है हमारे पास हीलियम। हीलियम का एटॉमिक नंबर टू है, एटॉमिक नंबर टू, और इसके पास दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, इट हैज़ टू इलेक्ट्रॉन्स। अब दो इलेक्ट्रॉन्स हम जानते हैं कि हमारे के शेल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन हमने यहाँ भर दिया, एक इलेक्ट्रॉन हमने यहाँ भर दिया। थर्ड एटम हमारा लिथियम है। लिथियम का एटॉमिक नंबर थ्री है, atomic number is equal to three. That means इसके पास तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं, it has three electrons. Now जैसे कि हमने पढ़ा था कि हमारा फॉर्मूला है two n square. First shell के लिए, for the first shell, right, two into n की जगह हम वन डालेंगे, one into one equal to two. पहले शेल में हमारे दो ही इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, तो हमने पहले शेल में दो इलेक्ट्रॉन डाल दिए यहाँ पर, राइट। ये के शेल था हमारा, this is the K shell. Second shell की अगर हम बात करें तो हमारा फॉर्मूला सेम रहेगा टू एन स्क्वायर, जहाँ पे एन की वैल्यू अभी टू हो जाएगी, तो हम एन की जगह टू लिखेंगे, टू स्क्वायर यानी कि two into two into two, two square का मतलब हम दो को दो बार मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये इसकी वैल्यू हो जाएगी एट। सो सेकेंड शेल में हमारे पास मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन आठ आ सकते हैं, तो हमने सेकेंड शेल में पहला इलेक्ट्रॉन भर दिया, राइट। ये देखिए, नेक्स्ट एटम हमारे पास बेरिलियम है। बेरिलियम का एटॉमिक नंबर फोर है, एटॉमिक नंबर इज फोर। तो हम सबसे पहले शेल में दो इलेक्ट्रॉन भर देंगे के शेल में, this is the K shell. उसके बाद आता है हमारा एल शेल। एल में हम जानते हैं कि आठ इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, तो उसमें हम दो इलेक्ट्रॉन भर देंगे, तो दो दो चार, आपके पास पूरे चार इलेक्ट्रॉन फिलअप हो गए। नेक्स्ट है हमारे पास बोरॉन। बोरॉन का एटॉमिक नंबर फाइव है, atomic number is equal to five, that means number of electrons is also equal to five. Number of electrons is also equal to five. अब इन इलेक्ट्रॉन के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हम के शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स भर देंगे, ये के में हमने दो इलेक्ट्रॉन भर दिए। एल में हमारे पास आ जाएंगे तीन इलेक्ट्रॉन, थ्री प्लस टू पूरे पाँच हो जाता है, तो हमने पाँच यहाँ पे भर दिए। यहाँ पे देखिए तो हमने यहाँ पर सर्कल ड्रॉ किया एल शेल के लिए और इसमें हमने तीन इलेक्ट्रॉन भर दिए, एक दो और तीन।
सिमिलरली कार्बन का जो एटॉमिक नंबर है that is six carbon का एटॉमिक नंबर सिक्स है। इसका मतलब उसके पास छः इलेक्ट्रॉन्स है it has six electrons six electrons हैं तो आप के में दो इलेक्ट्रॉन भरेंगे एल में चार इलेक्ट्रॉन भरेंगे। एल में हमारे पास पूरे आठ इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं तो हम चार भरेंगे। तो आप शेल भी देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे के में दो इलेक्ट्रॉन भरे हैं और एल में हमने एक, दो, तीन, चार इलेक्ट्रॉन भरे हैं। नेक्स्ट is nitrogen nitrogen का एटॉमिक नंबर सेवन है। Number is equal to seven that means it has seven electrons seven electrons right तो हम के में दो इलेक्ट्रॉन भरेंगे और एल में हम पाँच इलेक्ट्रॉन भरेंगे। आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन के में भरे हैं और ये पाँच इलेक्ट्रॉन हमने एल में भर दिए नेक्स्ट is oxygen oxygen का एटॉमिक नंबर हमारे पास एट है। That means it has eight electrons आठ इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो आप यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं के एल एम एन के में हमारे पास दो ही इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं और एल में हमारे पास छः हो जाएँगे। टोटल हमारे पास आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। आप अंदर के शेल में दो भर दीजिए और बाहर के शेल में छः, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर नाइन है। इसका एटॉमिक नंबर नाइन है। That means इसके पास नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन भी नाइन है। It has nine electrons nine electrons क्योंकि इसके पास नाइन इलेक्ट्रॉन्स हैं तो आप ऐसे लिख सकते हैं के एल एम एन हम जानते हैं के में दो ही इलेक्ट्रॉन आएँगे एल में हमारे पास सात इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। तो यहाँ पर हमने, आप देख सकते हैं के में दो इलेक्ट्रॉन भरे हैं और एल में हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात इलेक्ट्रॉन भर दिए हैं। लास्ट is neon neon का एटॉमिक नंबर टेन है। नियॉन का एटॉमिक नंबर टेन है। That means it has ten electrons इसके पास दस इलेक्ट्रॉन है तो आप ऊपर लिखिएगा के एल एम एन के में दो भरिए एल में आप एट भरेंगे, आपके टेन टोटल हो जाएँगे। तो यहाँ देख सकते हैं आप के में दो है और एल शेल में हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ आठ इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो इस तरह से हम शेल्स को भरते हैं। दूसरा तरीका हमारे पास ये भी है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारे पास अलग अलग एलिमेंट्स के नाम हैं। यहाँ पे इनके एटॉमिक नंबर है। Atomic number is equal to number of electron और नंबर ऑफ़ प्रोटॉन। यहाँ पे के एल एम एन ये अलग अलग शेल्स हैं। तो आप देख सकते हैं हाइड्रोजन में एक ही इलेक्ट्रॉन है, number of electron is equal to one, तो ये के शेल में जाएगा। हीलियम में दो हैं, दो इलेक्ट्रॉन, तो ये दोनों के शेल में चले जाएँगे। हमने आर्गॉन तक किया था, we did till argon, ये देखिए टू एट एंड हमने यहाँ तक किया था, हमने नियॉन तक किया था। तो नियॉन के बाद सोडियम जिसका एटॉमिक नंबर इलेवन है, तो हम भरेंगे टू एट और नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन हमारे एम में आ जाएगा। सिमिलरली मैग्नीशियम, इसका एटॉमिक नंबर है हमारे पास twelve, two eight two. Next हमारे पास एल्यूमिनियम है टू एट, इसका एटॉमिक नंबर थर्टीन है टू एट थ्री।
सिलिकॉन, इसका एटॉमिक नंबर फोर्टीन है, टू एट फोर, टोटल ये मिलाकर फोर्टीन हो जाता है। फॉस्फोरस, इसका एटॉमिक नंबर फिफ्टीन है, two eight five and so on. इस तरह से आप ELECTRONIC CONFIGURATION को भरेंगे। Thank you and have a nice day.